मेटी लगा है और लीवर गाड टूट चुका है और थोड़ा सा यहां उपर नीचे हो रहा है चलो चलो हो गया कि अधर गाड़ी को उठा लिए पर बस यह बेंड हुआ था किरा इधर से बेंड हो गया था इसको थोड़ा हम लग ठोक किधर कर चुके हैं और आगे का दोनों जो लगा था मैंने लीवर गाड वह भी जा चुका है अधो मैंने एक सॉट्स देखा था या रील देखा था पानी के अंदर उसने एमटी फिफ्टिंग गुसा के रील बनाया था तो मैं सोच रहा हूं कि मैं भी बनाऊं तो जितना देर जितना दूर गाड़ी जा पाती जाता हूं और नहीं जाएगी तब फिर उधर से रिटन लेता हूं और जहां मेरे कुछ जगा मिलेगा मैं कोशिस करूंगा कि लिखे जाओं और वाइब चेक कर सकते आप लोग ओके गाड़ी गीर रहा जाए ओके ओओ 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 इसी को बोला था मेनी लद्दाख चाहां सही है सही है सही है लद्दाख मेनी लद्दाख है सही में थोड़ा थो भाई बाया लद्दाख का ओके डिस इस सो कॉल्ड मेनी लद्दाख ओके जूते गंदे कर तूं क्या हो ही गया करी देता हूं तो वेलकम बैक माई देर फ्रेंड्स और आज कई सारे टेस्ट करेंगे हमारी मारूती के साथ सब्सक्राइब के साथ लाइक स्पीड टेस्ट और लीन वगेरा तो लीन करने में तो काफी मज़ा आता है पत्रादु वेली में आप सभी को पता है और टॉप स्पीड दा भी निकाल नहीं सकता क्योंकि रोड ऐसे है यहां पर बाकि राइडिंग में तो बहुत मज़ा आता है यहां पर वाव एंद फील दा लीन वाव और आप लोग सीन देख सकते हैं और यहां पर तो किसी भी शीजन में आओ में लोग किसी भी टाइप के मौसम में आओ यहां आते आते तो फॉगी हो जाता है वाव हुआ हुआ है यहां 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 इसमें रहे हैं एक लास्ट लीन हो जाए यह आगे कार रहा ना कि क Михomi कर अग कि कि व्लाव कि व्लाव कार में आप होग उज पयर खर अब सो फाइनली सारी घाटी खत्तम हो गई एंड हो भी यार हियर फाइनल थोड़ा साराम देंगे इंजन को फीचे दोस्त रह गया तो पत्रातू वेली में लीन करने के बाद मेरे जो दोस्त आए हैं मेरे साथ वो लग बोले की चलो आगे मेनी लद्दाग तो पता नहीं कौन सा लद्दाग है मैं तो फूलो कर रहा हूँ उनको अगर मिनी लद्दाग कुछ ऐसा मिले तो आप लोग को भी दिखाता हूँ मिनी लद्दाग बोल के नाली में तो नहीं कुदादिये लोग कि इधर जाना है हमें देखते हैं कौन सा लद्दाक है अरे सीन तो सही है कि इसी को बोला था मेनी लद्दाक है अच्छा है सही है सही है सही है लद्दाक मेनी लद्दाक हाँ सही में थोड़ा तो बाई बाया लद्दाक का तो गलत रास्ता में हम लोग आ चुके हैं मेनी लद्दाक जाने के लिए हमें कि दूसरे रोड से जाना पड़िंग का कि अब कि हमारा एक दोस्त धर जा रहे देख सकते हैं आप लोग उसी को फॉलो कर रहा हूं कि अब कि दूसरे बाई को अब करें लद्दाक है तो वाँ सच में नी लद्दाक है तो ओ ईबजरंगी भायजान वाला जो सीन नहीं है हो बजरंगी बायजान मुवी मेरे को यादा आ रहा है यहां पर धisme भागती है कुamड आंड यहस थोड़ा तो वाए बार आ है मिनि लदाक वाला ओ को ह कूअ पारी थोड़ा तो वाई बारा है मिनि लदाक का वाइब है वाइब है और यहां पर कुछ सिनेमेटिक सोट्स ले लेंगे और देख सकते हैं अब लोग जब से आई मोडिफिकेशन किया हूं तब स्था काफी अच्छा लग रहा है मारुती तो थोड़ा बहुत सिनेमेटिक से लेंगे और यहां से निकलेंगे तो मैंने एक सोट्स देखा था या रील देखा था पानी के अंदर उसने एमटी फिफ्टिं को गुसा के रील बनाया था तो मैं सोच रहा हूं कि मैं भी बनाओ तो जितना देर जितना दूर गाड़ी जा पाती है जाता हूं और नहीं जाएंगी तब फिर उधर से कुड़े टन लेता हूं और जहां मेरे कुछ जगा मिलेगा मैं कोशिस करूंगा कि लिखे जाओं और वाइब चेक कर सकते अब लोग वाव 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 वाईब तो फूल है वाई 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 भ वाई भ व कि आ ओके ए गाड़ी गेर रहा जाए ओके ओके इसके आगे गाड़ी नहीं जाएगी इसके आगे गाड़ी नहीं जाएगी तो यहीं पर खड़ा करते हैं और यहीं से कुछ कुछ सिनेमेटिक्स लेंगे और एक गेर में होने के वज़े से देखियो, radiator fan भी on हो गया और आप लोग का बहुत सारा query था की, radiator fan कैसे on हो जाता है तो देखो, मैंने एक गेर पर भी चला है, इस वज़े से on हो गया तो आप लोग कम गेर पर यूज़ करते हो बाइक को, तो ये on हो जाएगा तो मैंने डिसाइड किया कि यहीं पर कहीं पर बाइग को रखा जाए और मेरा दोस्त में लिए रोड को साफ कर दिया और इस इस दा गुड़ प्लेस तो कीप आँ पर मारूती यहीं पर रखते हैं और यह ऑँ थोड़ा सा टच हुआ यहां पर यहीं पर नहुआ कोई दिक्कत नहीं कि लो नाव यू किन सी हमने यहां पर मारूती को रख दिया है और आगे का यात्रा पैदल ही तई करेंगे सही में लदक वाला तो फील आ रही है अगर आप लोग इस प्लेस को आना चाहते हैं तो पत्रा तू जितने भी भैली जैसे ही खत्म होगा उसके बाद आपको राइट लेना अपने तो सच में मीनी लदक है अगर इस प्लेस को आपको विजिट करना है तो पत्रा तू वैली जैसे ही खत्म होता है सारी घाटिया उसके बाद आपको एक पूल मिलता है उस पूल से थोड़ा सा आगे जाने के बाद 100 मेटर आगे जाने के बाद आपको राइट ले लेना है और आप पहुंच जाओगे दिस इस सो कॉल्ड मिनी लद्दाक ओके जूते गंदे कर दों क्या हो ही गए करी देता हूँ ओके मेरो का आइडिया नहीं कितना गड़ा होगा कि वाइब तो है तो यह लोगों देख सकते हैं क्या कर रहा है हम पर वाह बहुत ज्यादा सुकून मिल रहा है आने कि अब मैं यहां से निकल रहा हूँ और हां मिनी लद्दाक का वाइब तो आया अब अब हम लोग निकल रहें यहां से और मिनी लद्दाक बोल के लाया था यह लोग तो हां थोड़ा सो तो वाइब आया लद्दाक वाला वहीं पर मैंने रखा है मारूती को और वहां से जस्ट मेरे पास एक ही आइडिया है घुमाने को कि इस डेबलेस्ट सॉरी डेबलेस्ट ने दो होता नहीं है है यह माहा का किसी भी बाइक में मतलब दो बाइक पर आप रण फाइब और एम्टी फिफ्टिन में दो मैंने सुचाएगी वहीं से उसको उपर करके जस्ट घुमा लें तो देखते हैं मेरा प्लैन काम्याब होता है या नहीं कहां वहां पर महां से ठीक है चालो चालो हाँ सो बहुत सारा मुसक्कत के बाद चालो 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 हो गया अधर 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 नहीं दोनों बेंड हो गया था इसको थोड़ा हम लोग ठोक के इधर कर चुके हैं और आगे का दोनों जो लगा था मैंने लिवर गाड वह भी जा चुका है थोड़ा बहुत मिटी लगा है और कुछ नहीं बाकी कुबेर तो हमाई यह नहीं सिर्फ मिटी लगा है और लिवर गाड तूट चुका है और थोड़ा सा यहां उपर नीचे हो रहा है तो विश दिन के बाद सर्विस है तो उसी दिन इसको ठीक करवाएंगे और पुरा हैंडली चैंज करवादेंगे इसका मेरे को फाइबर्स का टेंशन था तो यह तो बच गया है टैंक बस यह है चलते हैं आज तो दिन बुरा रहा चाला मैंने थमनेल भी ले लिया अब बढ़ूंगा रोम की ओर मेरे को हैंडल टेड़ा लग रहा है इधर वाला बाकित सब तो सँ ही है व मैं करने के वाला हूं कि इसका 20 अगस्त को ट्रवीस है टिए पर मेरे को उतना दिन सबर होगा कि नहीं मेरे को नहीं पता वरना मैं तो मैं इस बारे में जाके घर में सोचूंगा उसके बाद अगर सर्वीस के दिन ठीक करा harvested ट्उच है वैसे मेरा honor book छुटा हुआ है घर पे ही बोकारों में तो honor book के बिना तो service करा भी नहीं सकता तो अगर मेरा mood हुआ तो आज ही मैं घर चला जाओंगा या फिर कल और वहीं पर जाके service भी करा लूँगा और इसके handle भी change करा लूँगा मेरे को जरा सा भी टेंशन नहीं है क्योंकि मेरे को इस सर्विस में ये हैंडल चेंज करवाना ही था क्योंकि पिछले बार जो क्रेश किया था उस बार से थोड़ा सा हैंडल खराब हो गया था वो रिपेर कर दिया था सर्विस वाले अंकल पर मैं उससे सैटिसफाइड नहीं था तो अच्छा है कि इस बार थोड़ा टेड़ा हो गया ताकि पुरा न्यू हैंडल ही अब लगा लूँगा इसका और अपना सर्विस भी करवा लूँगा तो दोस्तों यही था आज के वीडियो में पतरातु राइड और मेनी लदाक और अनेक्सपेक्टेड इंस इंसिडेंट विट माइबाइक मारूती पर कोई दिकत नहीं है तो फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए बी हैपी इन यूर लाइफ और सेफ ड्राइफ